नमस्कार दोस्तों आईए आज जानते हैं गौार फली के आश्चर्य जनक लाभों के बारे में गौार फली की सबजी बहुत से लोग खाना पसंद नहीं करते हैं वैसे तो बहुत सारे लोगों ने इसके बारे में सुना भी नहीं होगा इसका नाम भी नहीं जानते होंगे बह जैसे यह diabetes मरीजों के लिए अच्छा विकल्ब है यह शरीर में खराब कोलेस्टरोल को कम करने में सहायक होता है गर्फवती महिलाओं के लिए यह बहुत ही बेहतर होता है आईरोन और कैल्शियम से भरपूर गवार गर्फवती महिलाओं के लिए अच्छा विकल्ब है इसमें जनौग एसिद भी होता है जो मा और बच्चे को कई जटिल्थाओं से बचाने में सहायक होता है दिमाग को शांत रखती है गवार फली के हाइपोग्लाइसेमिक तत्वनसों को शान्त रखने में सहायक है इसमें चिंता तनाव को कम करने और मानसिक रूप से व्यक्ति को शांत करने के गुन होते हैं डाइबिटीज मरीजों के लिए अच्छा होता है यह गौर में ग्लाइको न्यूट्रियंट्स तत्व होते हैं जो बॉडी में ब्लड शूगर लेवल को कंट्रोल करने में सहायक हैं इसमें कम ग्लाइसीमिक इंडेक्स होता है इसलिए इसे अप जबूत बनाने में मदद मिलती है इसके अलावा इसमें मौजूद फासफोरस से हड्या स्वस्थ रहती हैं ब्लड प्रेशर प्रबंधन में सहायक और हाइपोलिपीडेमिक तत्व की वजह से यह सबजी हाइपर टेंशन से पीडित लोगों के लिए बेहतर विकल्प है इस में काम कर मलत्याग को सरल बनाती है और पाचन तंत्र को सही रखती है यह शरीर से टॉक्सिन निकालने में भी सहायक है ब्लड सरकुलेशन सुधार में सहायक होती है यह गौर में मौजूद आयरन से हीमोगलोवीन उत्पादन बढ़ता है जिस से शरीर में खून की उचित आप पूर्ति होती है इसमें मौजूद फाइटो केमिकल्स से भी ब्लड सरकुलेशन में सुधार करने में मदद मिलती है दिल को स्वस्थ रखती है गौर का रस शरीर में बैड कॉलेस्ट्रोल लडील को कम करने में सहायक है इसमें मौजूद फाइबर पोटेशियम और बवासीर अगर आपको बवासीर है तो गौर की फली की सबजी प्राय सभी खाते हैं गौर के पोधे के 11 पत्ते 11 काली मिर्च पीश कर 62 ग्राम पानी में मिलाकर हर रोज एक बार दिन में पीने से बादी बवासीर यानि कि वह बवासीर जिसमें रक्त नहीं गिरता है वो ठी संधी है तो इसमें गौर की फली की सब्जी खाना लावदायक है चोट या मोच हो आपको तो तील और गौर समान मात्रा में पीश कर पाने डालकर पकाएं पुल्टीस बनाएं फिर मोच या चोट वाले जगह पर बांधें दर्द दूर हो जाएगा गौर एक पशुआ हार ह यह था आज का हमारा वाई सुबर आफ सभी के लिए जो की गौर की फली के फायदों से रिलेटेड था अगली बार हम आफ सभी से जुड़ेंगे कुछे कोवर महतुपूर जानकारियों को ले करके तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार